अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial Tere Bin. Haya जो कि मुर्तसिम की मोहब्बत में काफ़ी बेहया हो चुकी है, ऐसे में तो वो ये भी भूल गई कि किसी शादीशुदा जोड़े के कमरे में बगैर इजाज़त के जाना कितना बड़ा गुनाह है। अब इसको क्या पता गुनाह और सवाब का, इसको तो ये पता है कि बस मुर्तसिम को पाना है और उसे मोहब्बत करनी है। ऐसे में बड़े ही शौक़ से जब वो बेड की तरफ देखती है तो मीरा पूछ देती है, क्या देख रही हो? अब हया इतराते हुए कहने लगी, देख रही हूँ कि बहुत जल्द ये जगह मेरी होगी। मीरब मुस्कुराने लगती है और कहने लगी, हाँ तुम यकीन रखो ये जगह तुम्हारी ही है। हया तो मीरब के मुंह से ये लफ्ज़ सुनकर बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है, लेकिन मुर्तसिम मुर्तसिम तो कभी भी मीरब को नहीं छोड़ेगा, बल्कि उसे अपनी मोहब्बत में इतना पागल कर लेगा कि मीरब को तो मुर्तसिम के बगैर कभी कुछ नज़र ही नहीं आएगा, जिसकी शुरुआत तो उसने कर दी। मुर्तसिम का हाल तो वो है कि महबूब के हाथ से अगर जहर का प्याला भी मिल जाए तो वो भी आबे हयात लगता है। मीरब को जब पता चला कि मुर्तसिम को मछली खाने से एलर्जी है, मछली खाकर उसकी तबीयत ठीक नहीं रहती, तो ऐसे में मीरब बहुत ही शौक़ से मुर्तसिम के लिए मछली बनाती है और आकर कहने लगी, आपके लिए खाना आज आपकी बीवी ने बनाया है, मैंने बनाया है। मुर्तसिम बहुत खुश हो जाता है, भाई आपने बनाया है तो हम ज़रूर खाएंगे। अब वो बहुत ही बेचैनी से जब डाइनिंग टेबल पर जाकर बैठता है तो सलमा बेगम कह देती हैं, ये मत खाना, ये मछली है और मुझे पता है बचपन से ही तुम्हारी तबीयत ख़राब हो जाया करती थी मछली खाकर। अब मुर्तसिम मीरब के हाथ का तो जहर भी उसे मिले तो खुशी से पी ले, कहने लगा, नहीं अब नहीं होगी, मैं ये मछली ज़रूर खाऊंगा। ऐसे में मीरब उसकी तरफ मुस्कुराते हुए देखती है और कहने लगी, शोर? हाँ शोर दो ना। अब मीरब ने जो उसको मछली दी तो उसने खा तो ली, जैसे तैसे खड़ के निगल ली, लेकिन मीरब की इज्जत रख ली कि सबके सामने उसकी इंसल्ट ना हो जाए। अब जब कमरे में गया सोने लगा, मीरब जो कि बेड पर सो गई और ये मुर्तसिम सोफे पर सोने लगा। सोने से पहले ही इसकी तबीयत ख़राब हो गई, ज़ोर ज़ोर से खांसने लगा कि मीरब भी उसके पास आ गई। मुर्तसिम की ये हालत देखकर तो मीरब वाकई ही डर जाती है। मीरब की आंखों में आंसू हैं और लहजे में हकलाहट आ चुकी है। ऐसे में वो थर-थर कांपने लगती है और मुर्तसिम की कमर पर पीछे से हाथ मलते हुए उसे होश दिलवाने की कोशिश करती है, लेकिन मुर्तसिम तो सोफे पर ही गिर जाता है। ज़ोर ज़ोर से खांसने लगता है कि मीरब के तो काबू ही नहीं आ रहा। मीरब ज़ोर ज़ोर से रोने लगती है और चीखने लगती है, मुर्तसिम मुर्तसिम कहने लगती है। ऐसे में मुर्तसिम सोफे पर गिर जाता है। फ्रेंड्स, मुर्तसिम की तबीयत तो ख़राब हो चुकी है, लेकिन इतनी ज़्यादा हो चुकी है, आप क्या समझते हैं, क्या Murtasim Meerab के साथ मजाक कर रहा है या वाकई इतनी ज़्यादा तबीयत ख़राब हो चुकी है? ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल का नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो बहुत आसानी से देख सकें। दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। नई वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।